तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope सब बढ़िया होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। तो हमारा टॉपिक चल रहा था PCAOB and NFRA। तो हमने क्या किया था लास्ट क्लास में, पहले NFRA कर लिया था, जिसे मैं शॉर्ट में नफरा नफरा बोल रहा था, इसलिए क्योंकि नफरा इंडिया में अप्लाई होता है। इंडिया में कैसे कैसे अप्लाई होता है, क्या कौन कौन सी बॉडी है, क्यों बनाई गई, किसका क्या काम है, ये हमने कल पढ़ा था। आज हमें पढ़ना है PCAOB। तो एक बार पिछला वाला रिवाइज़ कर लेते हैं जल्दी से, उसके बाद हम दोबारा ये चीज़ पढ़ लेंगे ताकि हमें बहुत जल्दी समझ में आ जाए। देखिए नफरा क्या था। अब कंपनीज एक्ट में पावर दी हुई थी सेक्शन 132 में सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप रिकमेंडेशन दिया कीजिए, किस पे, स्टैंडर्ड्स ऑन Auditing पे, या फिर जैसा जैसा CAs को, ऑडिटर्स फर्म को काम करना चाहिए उनके कामों पे आपको अपने रिकमेंडेशन देने चाहिए। तो CG पहले यानी सेंट्रल गवर्नमेंट पहले रिकमेंडेशन देती थी, और इसमें एक और प्रोविज़न था, प्रावधान था कि ये कोई एक बॉडी भी बना सकती है इन कामों को चेक करने के लिए। तो काफ़ी टाइम के बाद, 2-4 साल पहले की बात है, इसने क्या करा, इसने नफरा बना दी, CG ने नफरा को इस्टेब्लिश कर दिया। ठीक है, अब नफरा का काम क्या है? नफरा का काम ये है, नफरा यानी नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी। ठीक है, नफरा का काम ये है कि जो CA firm है उन पे देख रेख करना और कंपनियों पे देख रेख करना। ठीक है, जितनी बड़ी बड़ी कंपनियों पे देखना कि वो काम सही कर रही हैं कि नहीं कर रही, क्योंकि जब बहुत सारे स्कैम्स बढ़ने लग गए, आपने सुना होगा किंगफिशर का स्कैम, नीरव मोदी जो पैसे लेके भाग गया, इन सब स्कैम्स की वजह से जो कि PNB के साथ हुआ था, इनको ये एक बॉडी बनानी पड़ी सेंट्रल गवर्नमेंट को, ये बॉडी ताकि इन सब पे देख रेख कर सके। अब बड़ी कंपनियों पे ये देख रेख करती है, उन पे और उनके ऑडिटर्स के ऊपर, उनका ऑडिट सही हो रहा है कि नहीं हो रहा, उनकी किताबें गलत तो नहीं बनी हुई। ठीक है, छोटी कंपनियों पे अभी भी ICAI जो कि CA institute है, ये अभी भी करता है अपना काम देख रेख करने का, किस पे, छोटी ऑडिट कंपनियों पे या फिर छोटी कंपनियों पे जो ऑडिट करता है उन ऑडिटर्स पे। इसीलिए लास्ट क्लास में बस मैंने थोड़ा सा रेफरेंस दे दिया था कि सेम टू सेम यही चीज़ हम यूएस के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। PCAOB US का कॉन्सेप्ट है, बस चीज़ें सब कुछ लगभग यही हैं। बस हम क्या पढ़ेंगे, जो कंपनी एक्ट है वहाँ पे आ जाएगा ऑक्सिलरी एक्ट, ठीक है, और जो सीए इंस्टीट्यूट है वहाँ का इंस्टीट्यूट है AICPA। हमें बार बार कल लास्ट क्लास में CPA भूल रहा था ना वर्ड, क्योंकि हम इंडिया में याद रखते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो America Institute of Certified Public Accountant, ठीक है, ये वहाँ का इंस्टीट्यूट है जो वहाँ का CA बनाता है, मतलब वहाँ से CA produce होते हैं। नफरा की जगह हम क्या पढ़ेंगे, PCAOB। ठीक है दोस्त, ये हमने पढ़ा था मोटा मोटा कॉन्सेप्ट। उसके बाद हमने नफरा की पावर पढ़ी थी। पावर में क्या था, नफरा की पावर क्या थी, वो इन्वेस्टिगेशन करा सकती है CA firm का, चार्टर्ड अकाउंटेंट का, वो खुद से भी करा सकती है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट उसको एप्लीकेशन दे कि भाई तू देख मेरे को किसी और ने सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कहीं और से शिकायत आई अगर होगी तो नफरा को बोलेगा कि तू इसका इन्वेस्टिगेशन कर और बता कि ये फर्म सही से काम कर रही है कि नहीं कर रही। फर्म मतलब ऑडिट फर्म, यानी CA लोगों की फर्म। ठीक है, उसके बाद हमने जब पावर में पहली पावर ये थी, दूसरी पावर थी कि नफरा के पास सिविल कोर्ट की पावर है, यानी जैसे कोर्ट का काम होता है ना, कोर्ट क्या करता है, मुजरिम को बुला सकता है, उसे घर में छानबीन करवा सकता है, इन्वेस्टिगेशन करवा सकता है, तो वही सारी पावर इसके पास है, यानी सम्मन करवा सकता है, उसके घर पे कोई डॉक्यूमेंट है, ऑफिस में डॉक्यूमेंट है वो ढूंढवा सकता है, डिस्कवरी मतलब ढूंढना, डॉक्यूमेंट ढूंढने को बोल सकता है, इंस्पेक्शन करवा सकता है, उसके ऑफिस में घुस के चीज़ों को चेक करवा सकता है। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है, कोई अगर मिसकंडक्ट होगा तो उस पर पेनल्टी भी लगा सकता है। नफरा के पास इतनी पावर है कि अगर कोई CA firm या फिर कोई CA misconduct कर रहा है तो उसके ऊपर पेनल्टी भी लगा सकता है NFRA। अगर इंडिविजुअल CA है तो 1 लाख या फिर 5 गुना जितने उस CA ने उस कंपनी से फीस रिसीव की है। फर्म है 5 लाख या फिर 10 गुना जितना उस कंपनी के CA ने उस कंपनी से पैसे लिए हैं, यानी फीस लिए। ठीक है, अगला पॉइंट रहने देता हूँ यार, हिल जाएगा नहीं तो। चलो, इसके साथ साथ जैसे कोर्ट की पावर क्या होती है, कोर्ट पेनल्टी भी लगा सकता है और जेल भी भेज सकता है, तो इसमें भी है, जेल तो नहीं भेज रहा यहाँ पे, यहाँ पे ये उस CA का या CA firm का रजिस्ट्रेशन ही कैंसिल कर देगा या फिर उसका मेंबरशिप भी कैंसिल कर सकता है 6 महीने से लेकर 10 साल तक, कि वो अब प्रैक्टिस नहीं कर सकता, CA वाला काम खुद का ऑफिस में नहीं कर सकता। ठीक है, अगर नफरा ने उसका COP cancel कर दिया तो। कंपोजिशन, अब नफरा में कौन कौन से कितने लोग होते हैं, कितने लोग काम करते हैं, कैसे उसकी बॉडी में कंपोजिशन ऑफ नफरा क्या है, तो नफरा में 15 मेंबर होते हैं। ठीक है, मोटे मोटे 15 में से एक मेन होता है चेयर मेंबर, 2 होते हैं कुछ फुल टाइम, 2-3 फुल टाइम मेंबर होते हैं और बाकी बच गए पार्ट टाइम। आप ये याद रखना, ये जो मैंने समझाया था ना एक्स्ट्रा पॉइंट, ये सिर्फ समझाने के लिए था, बाकी आपको याद रखने का ये वाले पॉइंट है। ठीक है, ये मेंबर होता है, इसमें ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अब इन मेंबरों के अंदर क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए वो ध्यान देने की जरूरत है।
जिसमें से मैंने आपको क्या बताया था कि they should be having expertise in accounting, auditing, finance, law. किसी भी फील्ड में, फाइनेंस की बहुत सारी फील्ड होती है, टैक्स वगैरह की फील्ड होती है, वो 15 मेंबर को किसी न किसी चीज़ में एक्सपर्ट होना चाहिए वो बंदा। ऐसा नहीं किसी को भी उठा के बना दिया आपने, नहीं। जैसे किसी ने गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम दिए उसको बना दिया उठा के, नहीं भाई, उसको अकाउंटिंग की नॉलेज होनी चाहिए या फिर टैक्स वगैरह लॉ की किसी की लॉ की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। They required to make declaration. अब ये जब अपॉइंट होते हैं, नफरा के मेंबर बनते हैं, तो उनको एक डिक्लेरेशन भी फाइल करना होता है कि हाँ जी सेंट्रल गवर्नमेंट, मेरे पर कोई केस नहीं चल रहा, मेरा बैकग्राउंड बिल्कुल साफ है, तो मैं नफरा का मेंबर बनने के लिए एलिजिबल हूँ, ठीक है। इसमें क्या पढ़ा था हमने? हाँ, ये मेन पॉइंट पढ़ा था कि जो भी मेंबर बनेगा इस नफरा का, ये 15 मेंबर जो बनेंगे इसके, ये 15 मेंबर जिनका भी केस आएगा फर्म का, उनमें काम नहीं किए होने चाहिए। और जब वो काम खत्म हो जाएगा, मान लो किसी भी फर्म को पकड़ लिया इन्होंने, नफरा ने देखा कि हाँ ये सीए फर्म काम खराब कर रही है, गलत Auditing कर रही है, तो सीए फर्म क्या करेगी, उस पर कार्रवाई करेगी उस बंदे पे, उस सीए फर्म पे, सॉरी नफरा उस सीए फर्म पे कार्रवाई करेगी। तो उस सीए फर्म की जो कार्रवाई की है, उस सीए फर्म में नफरा का कोई भी मेंबर अपने नफरा से निकलने के बाद उस सीए फर्म में 2 साल तक काम नहीं कर सकता, ठीक है। स्कोप क्या था? अब मेन ये था कि कहाँ कहाँ पे स्कोप बोल लो या फिर जीरोडिक्शन। आप किसी बुक में स्कोप लिखा होगा, किसी बुक में जीरोडिक्शन लिखा होगा। अगर पेपर में जो भी आ जाए बात एक ही है। ये मैंने काट दिया, NFAFRA कर रखा था। सीधी सी बात है, अगर लिस्टेड कंपनी है तो नफरा अप्लाई होगा। पेड अप कैपिटल 100 करोड़ से 100 करोड़ या फिर 100 करोड़ से ऊपर है तो नफरा उन कंपनियों पे अप्लाई हो जाएगा। अगर टर्नओवर 1000 करोड़ या उससे ऊपर है तो नफरा के मतलब उन कंपनियों पे नफरा देख रेख करेगा या फिर उस पर एप्लीकेबल होगा। अनलिस्टेड कंपनी है, सॉरी ये तो लिस्टेड थी, अनलिस्टेड के 2 पॉइंट पढ़ लिए। और ये एक पॉइंट और था कि अगर बैलेंस शीट की लास्ट डेट पे अगर 500 करोड़ से ज़्यादा का, 500 करोड़ या फिर उससे ज़्यादा का क्या है, डेट पड़ा है, डेट, डिबेंचर, डिपॉजिट, कुछ भी कर्जा पड़ा है बैलेंस शीट की लास्ट डेट पे, तो भी नफरा के प्रोविजन उस पर एप्लीकेबल रहते हैं, यानी नफरा उस बंदे के ऊपर पेनल्टी वगैरह लगा सकता है, ठीक है। अगला point, banking, insurance, electricity company पे भी नफरा एप्लीकेबल होता है। अगला लास्ट पॉइंट क्या है कि अगर इंडियन कंपनी की कोई कंपनी बाहर है, यानी यूएस, यूके किसी और कंट्री में बनी हुई है, तो पूरी कंपनी का, यानी उसको भी मिला के सारी ब्रांचों का, हेड ऑफिस का क्या बोलते हैं, नेटवर्थ का 20% अगर उस फॉरेन कंपनी के पास नेटवर्थ है या फिर टर्नओवर है उसका, तो वो भी नफरा के दायरे में आ जाती है। चाहे वो दूसरी कंट्री में, नफरा बोलेगा भाई तू भी मेरे को इन्फॉर्मेशन दे, तेरा काम ना सही से नहीं हो रहा, ठीक है।
अब इसके बाद क्या था, ये देखो हमने ऐसा करके समझा था एग्जाम्पल लेके। नफरा वर्सेस ICAI, पहले पॉइंट में था स्कोप। स्कोप तो देखो नफरा का ज़्यादा बड़ी बड़ी कंपनियों पे भी हमने पढ़ा ना, 500 करोड़, 1000 करोड़, फिर 500 करोड़, उन पे तो नफरा देख रेख करेगा उन कंपनी के ऊपर और उनके ऑडिटर के ऊपर, और बाकी जो बच गई छोटी कंपनियां उनको अभी भी ICAI यानी CA institute उनके ऊपर नज़र रखेगा। ठीक है। अथॉरिटी, नफरा का काम क्या है, ये देखना कि जो इन्वेस्टर हैं, जो भी स्टेक होल्डर हैं, उनके राइट्स प्रोटेक्ट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। ठीक है। और पहले यही काम किसका था, ICAI का था, बस अब ICAI के पास छोटी कंपनियों का काम रहेगा और नफरा के पास बड़ी कंपनियों का काम रहेगा। पीनल एक्शन, मिसकंडक्ट, नफरा क्या कर सकती है भैया, पेनल्टी भी लगा सकती है। ठीक है, अगर कोई मिसकंडक्ट किया, मिसकंडक्ट हमने डिस्कस किया था, बहुत ज़्यादा डिस्कस किया था क्लास में, अभी ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। मिसकंडक्ट का पॉइंट ये था कि अगर CA ने, जो CA act में, ICAI का भी एक CA act भी है, उस एक्ट में बहुत सारे मिसकंडक्ट लिखे हुए हैं, अगर वो गलतियां की हैं तो उस पर नफरा पेनल्टी लगा सकता है उन गलतियों पे। एडवाइजरी रोल, ICAI का काम क्या है, नफरा को एडवाइस करना, नफरा का काम क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करना। तो ये पढ़ा था हमने लास्ट क्लास में, बहुत ही अंदर घुस के प्रैक्टिकल चीज़ें भी समझी थी इंडिया के हिसाब से क्या क्या होंगी। अब यही चीज़ें हम आज पढ़ेंगे PCAOB में, ये ज़्यादा ईजी है आपका। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे PCAOB, public company accounting oversight board. अब इसमें एक पॉइंट यही समझ लो, पब्लिक कंपनी not private, यानी प्राइवेट कंपनी पे एप्लीकेबल ही नहीं होता PCAOB। ठीक है, वही सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है, कुछ अलग नहीं है, बस एक्ट अलग है। वो इंडिया के एक्ट थे, वहाँ नफरा था, यहाँ पे PCAOB है। ठीक है, तो ये सब क्या देखते हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस सही से चल रहा है कंपनी में, नहीं चल रहा, ऑडिटर काम सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा। आप देखो यहाँ पे ना, ये जो टॉपिक हैं ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस का भी पार्ट बन जाते हैं, ये Auditing का पार्ट भी बन जाते हैं। तो बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज रहता है कि सर ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस में पढ़ा रहे हो आप कि उसमें पढ़ा रहे हो। कॉर्पोरेट गवर्नेंस होनी चाहिए, यानी सारे काम सही से किए होने चाहिए कंपनी को भी, और ऑडिटर का काम भी है काम को सही से करना, अपने ऑडिट सही से करना। तो अगर कॉर्पोरेट गवर्नेंस कंपनी का सही नहीं होगा तो ऑडिटर और ऑडिटर को भी उसी कंपनी का काम सही करना है, मतलब उस कंपनी का काम चेक करना है। अगर कंपनी ने काम गलत किया तो उस पर वो कंपनी के काम को चेक ऑडिटर कर रहा है, ऑडिटर का काम चेक नफरा वगैरह कर रहा है। यानी ओवरऑल सारी चीज़ें तो किस में आ गई, एक तरह से तो आगे कॉर्पोरेट गवर्नेंस में ही ना। कॉर्पोरेट गवर्नेंस में सिर्फ ऑडिटर का काम नहीं आता या फिर सिर्फ कंपनी का काम नहीं आता, कॉर्पोरेट गवर्नेंस में ओवरऑल चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो हमारे कोर्स में PCAOB and नफरा Auditing का पार्ट है। कुछ बच्चों को ये भी कन्फ्यूजन हो सकती है, तो जस्ट क्लियर कर दिया, हमारे कोर्स में Auditing का पार्ट है, जबकि कोई मतलब नहीं है इसका, ये बस एक टॉपिक है कि आप इसको कॉर्पोरेट गवर्नेंस में भी काउंट कर सकते हो, आप Auditing के सब्जेक्ट में भी काउंट कर सकते हो। अगले साल देखेंगे कि इस टॉपिक को Auditing में <laughs> डालेंगे वो लोग या फिर कॉर्पोरेट गवर्नेंस में, हो सकता है Auditing में डालें मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि मेनली ये ऑडिटर पे ही अप्लाई होता है। चलिए आप इसका पढ़ लेते हैं जल्दी से, है बहुत सिंपल, आज की क्लास बहुत ही ईजी होगी और ये हम अगली क्लास में रिवाइज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमने इसको 3-4 बार नफरा रिवाइज़ कर लिया। सेम चीज़ हम PCAOB में पढ़ेंगे, बस चीज़ें थोड़ी सी एक्ट के नाम अलग हो जाएंगे, बस इतना ही है। <coughs> चीज़ें हम सारी पुरानी ही पढ़ेंगे। देखो वहाँ पे कंपनीज एक्ट था, कंपनीज एक्ट में 132 में लिखा हुआ था कि कुछ बॉडी बना सकते हो आप, <laughs> यहाँ पे कंपनीज एक्ट की जगह सारबेंस ऑक्सिलरी एक्ट कर दिया, बस फर्क इतना है। इसको शॉर्ट में ना सॉक्स भी बोलते हैं, सॉक्स एक्ट 2002 शॉर्ट में ये भी बोलते हैं। कहीं अगर आपकी बुक में आ जाए, कहीं क्वेश्चन में आ जाए तो आप कंफ्यूज मत होना, SOA, ठीक है। ऑक्स को इन्होंने एक्स कर दिया, ऑक्स, ठीक है। तो अब ऑक्स का काम क्या, सॉक्स का काम क्या है, सॉक्स ने क्या बनाई, PCAOB। वहां हमने क्या पढ़ा था, कंपनीज एक्ट के सेक्शन 132 के तहत क्या बना, नफरा। यहाँ पे क्या बोल दिया, सॉक्स के एक्ट के अंदर क्या बनाया गया, PCAOB। देखा चीजें सेम ही है, बस पॉइंट्स और नाम अलग हैं बस। ये यूएस में काम आता है, वो इंडिया में, नफरा इंडिया में अप्लीकेबल है बस। देखो लिखा भी हुआ है, act as the independent auditor oversight body, एक ओवरसाइट बॉडी है इन यूनाइटेड स्टेट यानी यूएस में, अमेरिका में। PCAOB mission is to oversee auditors public company, मतलब पब्लिक कंपनी को ऑडिटर को देख रेख करना, उसका इन्वेस्टर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, पब्लिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। इन्फॉर्मेशन सही से बन रही है नहीं, एक्यूरेट बन रही है, रिपोर्टिंग प्रॉपर हो रही है, इंडिपेंडेंट हो रही है, यही सारे बेसिक काम क्या हैं PCAOB के, कुछ अलग नहीं दोस्त। अगर आपको तो एग्जाम में नफरा याद रह गया ना तो आप ये पूरा लिख सकते हो, क्योंकि नफरा में तो वो इंडिया का एक्ट है, <laughs> इंडिया के प्रोविजन है उसमें, तो उसमें तो फिर भी हम थोड़ा सा डीप में पढ़ रहे थे, थोड़ा टेक्निकल पॉइंट पढ़ रहे थे, <coughs> लेकिन इस यूएस वाले में हमें टेक्निकल जाने की ज़रूरत ही नहीं है।
यहाँ पे आप जर्नल वे में लिख सकते हो, बस आपको पता होना चाहिए कि मेन पॉइंट क्या है, ये वाली बॉडी बनाई गई, किसने बनाई, इस एक्ट के तहत बनी, बस ये छोटे पॉइंट आप याद रखने हैं। बाकी आपको लिखना क्या है, इंडिपेंडेंट होना चाहिए ऑडिटर, इन्वेस्टर का इंटरेस्ट का प्रोटेक्शन होना चाहिए, और क्या बोल सकते हो आप, जो काम करेगा वो एक्यूरेट होना चाहिए, स्टैंडर्डाइज होना चाहिए, इन्फॉर्मेशन सही से लिखी होनी चाहिए। यही सारे पॉइंट को आप लिख सकते हो। साथ साथ में कैसे लिखना है मैं ये भी डिस्कस कर रहा हूँ ताकि आपको पेपर में इशू ना हो। पॉइंट बहुत ईजी है। अब देखो नफरा में देखो कुछ भी आ सकता है, नफरा कह रहा हूँ सॉरी, PCAOB की एक्टिविटीज़ आ जाएँ, फंक्शंस आ जाएँ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाएँ। और मैं तो कहूँगा आगे क्या है, पॉइंट है पावर्स। अगर पावर्स भी आ जाएं, वैसे पावर्स आपके कोर्स में अलग से दे रखा है, <coughs> पावर्स भी आ जाएं तो भी आप वो वाली चीज़ें लिख सकते हो। मैं बता रहा हूँ यहाँ पे ध्यान से सुनना, हर जगह नहीं बताता मैं, कहीं कहीं बताता हूँ ये चीज़ कि कहीं कहीं पे प्रिंसिपल्स या फिर फीचर्स एक ही समान होते हैं, कहीं कहीं पे फीचर्स और एडवांटेजेस आप लिख सकते हो। तो जहाँ जहाँ मैं बता रहा हूँ वहाँ वहाँ आप अपनी बुक में, किताब में, कोई भी आप du की बुक रेफर कर रहे हो, कोई PDF refer कर रहे हो, लैपटॉप से पढ़ रहे हो, कंप्यूटर से पढ़ रहे हो, आईपैड से पढ़ रहे हो, ध्यान रखना वो चीज़ को लिख लेना अपने कहीं रजिस्टर वगैरह में कहीं पे, ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ बीच बीच में। तो लिख तो सकते हो आप यहाँ पे पावर भी, लेकिन पावर अलग से दी गई होंगी। अभी जब हम पढ़ेंगे ना तो आपको इसी में से वो पॉइंट भी आ जाएंगे। अभी सुन लेते हैं, देख लेते हैं कि भाई क्या क्या की एक्टिविटीज़ हैं। PCAOB जो है ना, इसके तहत जो सारी फर्म्स होंगी जो पब्लिक कंपनी का ऑडिट कर रही होंगी, प्राइवेट कंपनी का नहीं, जो भी ऑडिट फर्म होंगे वहाँ के ऑडिटर होंगे, वहाँ के CA होंगे यूएस के, CA मतलब सर्टिफाइड पब्लिक अकाउंटेंट। वहाँ पे लोग यूएस में क्या करते हैं ना, लोग CA CA नहीं बोलते, वहाँ पे अकाउंटेंट बोलते हैं वर्ड सिर्फ। अकाउंटेंट का मतलब वहाँ के हिसाब से CA, ठीक है, वहाँ का यानी वहाँ का सर्टिफाइड, यानी वहाँ का CPA। लोग वहाँ पर जनरली अकाउंटेंट अकाउंटेंट वर्ड यूज़ करते हैं। इंडिया में क्या यूज़ करते हैं, CA word ज़्यादा यूज़ करते हैं कि भैया CA बना हुआ है, ठीक है। तो अकाउंटेंट वर्ड यूज़ करेंगे वहाँ पे, तो ये ध्यान रखना अगर कुछ ऐसा लिखा हुआ आ जाए, CPA लिखा हुआ आ जाए, तो समझ लेना PCAOB के बारे में कुछ पूछा हुआ है। चलिए, PCAOB के तहत जो भी सारी फर्म्स हैं, CA firms, कौन सी फर्म, CA firms जो कि ऑडिट दे रही हैं पब्लिक रजिस्टर्ड कंपनी को, पब्लिक कंपनी को ऑडिट कर रही हैं, उनको इस प्रोविजन के तहत यानी PCAOB में रजिस्टर करना, अपना नाम देना ज़रूरी है कि हाँ भाई हमारा नाम ये है, ये फर्म है, हम इतनी इतनी पब्लिक कंपनी का ऑडिट करते हैं, ठीक है। Second point, PCAOB auditing standard, ये क्या करेगा, ये भी आईसी नफरा की तरह जो प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं, Auditing स्टैंडर्ड पढ़ते हैं ना हमने एसएस, बीच में हमने एसए के बारे में थोड़ा डिस्कशन करता, वही है। ये भी क्या करेगा, ये चीज़ देखेगा कि जो सीए फर्म्स हैं वो स्टैंडर्ड्स ऑन Auditing को ढंग से फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। ठीक है, पढ़ लेते हैं थोड़ा बहुत फिर भी। This standard utilise to monitor the accounting firm prior to PCAOB standards were set up by AICPA। जैसे कि इंडिया में जो स्टैंडर्ड्स लाया, कौन लाया, वो सीए इंस्टीट्यूट लाया, ICAI। ICAI की जगह क्या आ गया, AICPA। देखा, मैंने कहा था ना कि सब कुछ हम सेम ही पढ़ेंगे, बस वर्ड्स अलग हो जाएंगे। जैसे इंडिया में एसेज हैं, ये मैं इंडिया के हिसाब से बता रहा हूँ, वहाँ के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो फॉलो किए होने चाहिए वहाँ के सीए फर्म द्वारा, जो स्टैंडर्ड्स AICPA लाया था। फिर यहाँ पे लिखा भी हुआ है American Institute of Certified Public Accountant. तो वहाँ के CPA, वहाँ का CA क्या होता है, उसको क्या बोलते हैं, CPA। कुछ बच्चे इंडिया के लोग भी करते हैं CPA, CA करने के बाद भी करते हैं, कुछ पहले भी करते हैं। थोड़ा सा खर्चा आता है ज़्यादा, बट चीज़ें लगभग लगभग सेम ही होती हैं पढ़ाई के मामले से। थोड़ा सा एक्ट वगैरह डिफरेंट हो जाता है, कुछ पॉइंट्स डिफरेंट है, कुछ स्टैंडर्ड्स में डिफरेंस होता है। अदरवाइज यहाँ का CA वहाँ का CA लगभग एक ही बात है। चलिए next point, PCAOB inspection report. पहले इसका पॉइंट पूरा पूरा समझते हैं। पहला सेकंड पॉइंट पढ़ते, मतलब इसका सेकंड लाइन पढ़ते हैं। The PCAOB inspect firms, उन फर्मों का इंस्पेक्ट करती है जो फर्म कम से कम 100 Public company का ऑडिट करते हैं। ठीक है, इसी सेंटेंस में दो तीन सेंटेंस आ गए। PCAOB inspect firm that audit fewer than 100 public companies at least once in every, समझना इस पॉइंट को, जो सीए फर्म वहां की ऑडिट करती हैं किसका, पब्लिक कंपनीज का, कम से कम 100 कंपनियों का ऑडिट करती हैं, उनके इंस्पेक्शन करेगा PCAOB, उन फर्म का इंस्पेक्शन करेगा PCAOB 3 साल में एक बार। यही चीज हमने कहीं पढ़ी थी, याद करो, पीयर रिव्यू याद है? पीयर रिव्यू पढ़ा था ना हमने, सेम चीज एक तरह से ये पीयर रिव्यू करवा रही है।
ठीक है। वहाँ पे पीयर रिव्यू हमने कैसे पढ़ा था, पीयर रिव्यू कौन करवाता है, ICAI। तो यहाँ पे ICAI की जगह क्या था, AICPA, लेकिन एक पावर PCAOB को भी दे रखी है। तो PCAOB inspection कराता है उन बड़ी बड़ी ऑडिट फर्मों का जो कि बड़ी बड़ी पब्लिक कंपनियों का काम करते हैं, कम से कम 100 पब्लिक कंपनियों का काम कर चुकी होती हैं, तो उनका ऑडिट करवाता है 3 साल में एक बार। वहाँ पे भी हमने 3 साल पढ़ा था, 3 साल में एक बार पीयर रिव्यू में, आप देखना एक बार अपने नोट्स खोल के <laughs> पुराने, ठीक है। इन्फोर्समेंट, ठीक है, इंस्पेक्शन कर दिया, उसके बाद क्या करेगा PCAOB, अपनी रिपोर्ट भी इशू करेगा। रिपोर्ट इशू करेगा कि भाई इन कंपनियों ने, इन ऑडिट फर्मों ने सही काम किया है कि नहीं किया। अगर उसे कहीं पर डेफिशिएंसी लगेगी, कहीं पर सीरियस वायलेशन लगेगा, तो PCAOB क्या कर सकता है, इम्पोज कर सकता है, कुछ सैंक्शंस कर सकता है। सैंक्शंस क्या मतलब सर, सेक्शन नहीं है ये, सैंक्शंस है। पेनल्टी वगैरह लगा सकता है, इम्प्रिजन वगैरह भी दे सकता है। जैसे नफरा में था ना वो 1 लाख से 5 लाख, 1 लाख से 5 गुना पेनल्टी है, फिर 5 लाख से 10 गुना पेनल्टी। तो यहाँ पे भी इसके पास पावर है। देखो यहाँ पे टेक्निकल पॉइंट नहीं है, यहाँ पे क्या लिखा है, बस सैंक्शन लगा सकता है जी। अब पेनल्टी तो है एक्ट में, लेकिन हमको पेनल्टी नहीं पढ़नी, हमारे कोर्स में पेनल्टी नहीं है, लेकिन नफरा में हमने पढ़ा था, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा था कि हम सिर्फ थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ेंगे यहाँ पे, टेक्निकल नहीं जाएंगे। आपके कोर्स में टेक्निकल नहीं है यूएस का जो PCAOB है। चलिए अब PCAOB में भाई दो तरह के ना ग्रुप बने होते हैं, दो तरह की कमेटी बनी होती है, एडवाइजरी ग्रुप कह लो, कमेटी कह लो, एक ही बात है। दो कमेटी हैं, एक है स्टैंडिंग, अरे यार अपनी स्टैंडिंग एडवाइजरी ग्रुप, और एक है अपना the investor advisory group. देखो नाम से समझो, स्टैंडिंग ये क्या करता है, इसका मेन काम है जो स्टैंडर्ड्स देखे ना वहाँ के स्टैंडर्ड्स, यानी जो वहाँ के हिसाब से Auditing स्टैंडर्ड्स हैं, एसेज हैं वहाँ के हिसाब से, ठीक है। इसका काम क्या है वो सब देखना कि वहाँ के एसे सही से फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे, सही से बने हुए नहीं हुए बने हुए। अब इसको देखने के लिए क्या करती है ये जो कमेटी है, एडवाइजरी ग्रुप है, ये साल में 2 बार मीटिंग करती है, ठीक है। Standing advisory group meets semi annually to discuss the data, technology, cyber security, corporate culture, communication on PCAOB standards. जो भी PCAOB के स्टैंडर्ड्स बनाए हैं, मतलब स्टैंडर्ड्स तो AICPA ने ही बनाए हैं, वो सारे स्टैंडर्ड्स को कौन देखरेख करेगा, यहाँ पे PCAOB देखरेख करेगा। ये मत समझ लेना कि ये PCAOB के अलग से स्टैंडर्ड बने हुए हैं, नहीं, ये स्टैंडर्ड्स पे भी अपनी रिकमेंडेशन देता है, जैसे ICAI देता है ना इंडिया में, वैसे वहाँ पे ये भी अपनी ओपिनियन वगैरह देता है कि स्टैंडर्ड में ये चेंज कर लो, वो चेंज कर लो, ठीक है, मार्केट के हिसाब से, या जो आजकल फ्रॉड चल रहे हैं हमें स्टैंडर्ड्स में ये डाल देना चाहिए, वो चीज़ें डाल देनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा मेन काम क्या है, स्टैंडर्ड्स को देख रेख करना, मतलब स्टैंडर्ड्स ऐसे फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, उसमें कोई चेंज करना है कि नहीं करना, मेन काम ये है। लेकिन साथ में इसने क्या देख दे दिया, technology, cyber security, corporate culture. अगर इन चीज़ों में कुछ गड़बड़ी होती है तो वो मीटिंग करके स्टैंडिंग एडवाइजरी ग्रुप उस पर अपने रिकमेंडेशन देगा ताकि वो चीज़ फॉलो हो आगे कंपनियों द्वारा और ऑडिटर के द्वारा, ठीक है। Next, the investor advisory committee. अब समझ ही गए होंगे, इन्वेस्टर लिखा ही हुआ है यार यहाँ पे, वो सारे चीज़ें सही से अप्लाई हो रही हैं कि नहीं हो रही, ताकि इन्वेस्टर का कोई लॉस ना हो, उसके इंटरेस्ट का कोई भी फेल, उसका इंटरेस्ट के लिए कोई भी लॉस ना हो और फेल ना हो, फेलियर ना हो। जैसे कि अब लिखना कैसा हो देखो, ये इसमें सबसे पहले पॉइंट ये देख लो भाई, ये कमेटी मीटिंग करती है वंस इन अ ईयर, साल में एक बार, ये कमेटी करती है दो बार, ठीक है। अब इसमें क्या पॉइंट है, discuss the group's strategic plan. ये जो ग्रुप है दोनों, इनकी प्लानिंग कैसी रहेगी, क्वालिटी कंट्रोल स्टैंडर्ड्स, वही स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल मतलब स्टैंडर्ड्स ऑन Auditing ही हो गया। Implementation of new auditor report, मतलब रिपोर्ट कैसे बनाएंगे, ऑडिटर अपनी रिपोर्ट कैसे बनाएगा, ठीक है। तो ये दो तीन पॉइंट है वो यहाँ चेक होंगे और ये पॉइंट यहाँ चेक होंगे। मतलब क्या है, ध्यान से समझो, कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, लिखा हुआ है तो कुछ एक्स्ट्रा ही। कॉन्सेप्ट क्या है, स्टैंडिंग एडवाइजरी ग्रुप का मतलब क्या है, जो स्टैंडर्ड्स वगैरह हैं उन स्टैंडर्ड्स में कुछ कमियां हैं कि नहीं है, वो चीज़ें चेक करेंगे वो, ठीक है। स्टैंडर्ड्स में जैसे हमने ऑडिट में पढ़ा था ना, SA 230, SA 600 में था, मतलब मैंने बताया नहीं था आपको, बहुत जगह एक बताया था SA 500 audit evidence, ठीक है। तो ऑडिट एविडेंस में मान लो कुछ कमियां हैं, कुछ इनको एविडेंस में कुछ और पॉइंट जोड़ने हैं, ठीक है, आज के मार्केट के हिसाब से, या कुछ नए फ्रॉड आ गए हैं तो उसके हिसाब से कुछ चीज़ें अपने स्टैंडर्ड्स में बढ़ानी है, ये देख रेख कौन करेगा, स्टैंडिंग कमेटी सजेशंस देगा। और ये सारे स्टैंडर्ड सही से अप्लाई हो रहे हैं कि नहीं, और उसकी वजह से किसी स्टेक होल्डर का लॉस तो नहीं हो रहा, किसी को घाटा तो नहीं हो रहा, या फिर रिपोर्टिंग साफ सुथरी नहीं हो रही, ये चीज़ कौन देखेगा, एडवाइजरी ग्रुप इस पे एडवाइज करेगा, ठीक है। अब इसने क्या किया, एडवाइजरी ग्रुप ने सब चीज़ सही से फॉलो हो रही है कि नहीं हो रही, इसने क्या कौन सा प्लान बना दिया, कुछ 5 स्टेप स्ट्रेटेजिक प्लान बना दिया। हो सकता है कि आपका एक क्वेश्चन आ जाए 5 स्टेप स्ट्रेटेजिक प्लान, इसी चीज़ का क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, 5 स्टेप्स क्या क्या होंगे वो देख लेते हैं। कुछ नहीं है, पॉइंट यही है कि सारे बुक्स अकाउंट सही, Auditing स्टैंडर्ड सही से फॉलो हो, रिपोर्टिंग ऑडिटर ने सही से की होनी चाहिए as per the rules and regulation जो भी इन एक्ट में दिए हुए हैं। PCAOB में भी जो रेफरेंस दिए हुए हैं, PCAOB में कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, प्लस AICPA जो वहाँ का इंस्टीट्यूट है उसने भी अपने स्टैंडर्ड बनाए होंगे, उन स्टैंडर्डों को सही से फॉलो किया है, रिपोर्टिंग सही से की है कि नहीं की, उसी चीज़ को करने के लिए 5 स्टेप बना दिए हैं एडवाइजरी ग्रुप ने। क्या है वो? Drive improvement in quality of the audit service, मतलब PCAOB board has developed. अब देखो इस स्ट्रेटेजिक प्लान से क्या होगा, क्या करना है इनको, क्या क्या करना है, क्वालिटी इंप्रूव हो ऑडिट सर्विस की, यानी ऑडिटर जो ढंग से चेक करता, मतलब जो काम वगैरह चेक करता है वो ढंग से कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उसकी क्वालिटी तो सही है ना काम चेक करने की। सेल्स का रजिस्टर पूरा पूरा चेक कर रहा है ना, फिक्स एसेट का रजिस्टर पूरा पूरा चेक कर रहा है ना, फिक्स एसेट को फिजिकली भी वेरीफाई कर रहा है ना, ऐसा तो नहीं है उसने खाली रजिस्टर देख के छोड़ दिया। अब फिक्स एसेट ऐसी चीज़ है कि वो मशीन तो जाकर देखेगा ही, ठीक है, देखना भी चाहिए कि इस पर डेप्रिसिएशन लग गया भाई 3 साल का, इसको हटा क्यों नहीं रहे, ठीक है, या फिर ये इतना ख़राब हो गई है, इसका मशीन का पार्ट अलग हुआ है, नई मशीन का पार्ट लगाया है, तो उसको कैपिटलाइज किया है कि नहीं किया। थोड़ा अगर हैवी हो रहा तो विस्तार से समझा देता हूँ। जैसे आपने अकाउंटिंग में पढ़ा होगा, किसी भी फिक्स एसेट्स का, बड़े एसेट का अगर कोई बड़ा पार्ट, बड़ा पुर्जा टूट जाता है, वो कोई बड़ा पुर्जा, एक वैल्यूएबल पुर्जा जिसकी कीमत 50-60 हज़ार 70 हज़ार है, वो लगाया जाता है तो उसकी भी कैपिटल एंट्री होती है, यानी वो भी fix asset to bank, fix assets में यानी कैपिटलाइजेशन होगा उसका, कैपिटल एंट्री, कैपिटल नेचर का एक्सपेंडिचर होगा, ना कि रेवेन्यू नेचर का। ठीक है, तो पॉइंट is कि वो पूरी तरह कैसे उसकी जो ऑडिटर की क्वालिटी है उसकी सर्विस की, वो सही है कि नहीं है, उसको भी मेंटेन करके रखेगा। Anticipate and respond to the changing environment. अब क्या है, देखो आजकल के सिनारियो में जो एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है उसको मद्देनज़र रखते हुए चीज़ों को देखेगा कि PCAOB ये देखेगा कि यार ये कुछ मार्केट में ना ये चीज़ नहीं आ रही है, तो इसका ऑडिट कैसे करना है, अगर इसका ऑडिट ऑडिटर सही तरीके से कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, उस पर क्या प्रोविजंस बनाने हैं। एग्जाम्पल लेता हूँ, ऐसा समझ में नहीं आया होगा। जैसे आजकल क्या है, आप देख रहे होगे गेमिंग इंडस्ट्री, गेम खेल रहे हैं लोग, गेमिंग इंडस्ट्री से लोग करोड़ों कमा रहे हैं, आपको पता है ये बात? जो लोग ज़्यादा ही सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, इंस्टाग्राम, यूट्यूब वगैरह, आप देखते होंगे कुछ गेमर्स लोग हैं कितना कमा रहे हैं। तो गेमिंग इंडस्ट्री पे कुछ रूल्स नए लाए गए हैं, ठीक है, my point is कुछ रूल्स नए लाने चाहिए, क्योंकि इंडस्ट्री बहुत बड़ी हो रही है, लोग करोड़ों कमा रहे हैं, उसमें घपला भी कर रहे हैं कि तो हम तो गेम खेल रहे हैं, हम इतना टैक्स भरेंगे इतना नहीं भरेंगे, ये वो। तो उसको कैसे कैसे देखना है, कैसे कैसे उस इंडस्ट्री का ऑडिट होना चाहिए, क्या बोला मैंने, चाहिए, उस पर एडवाइस देंगे एडवाइजरी कमेटी। ठीक है, यानी जो आने वाली चीज़ें हैं, कुछ नई इंडस्ट्री खुलेंगी, कल को यूट्यूब मार्केट और बड़ा होगा या फिर कम होगा, कोई गेमिंग इंडस्ट्री बड़ी हो रही है, जैसे आप देख रहे हो ना ऑनलाइन गेमिंग, वो क्रिकेट खेलते हैं ऑनलाइन, है ना, ड्रीम 11 पर टीम बनाओ सर, तो वो एक नई इंडस्ट्री आई थी, तो इन एडवाइजरी कमेटी ने अपने एडवाइजेस दी थे कि हाँ भाई ये नई इंडस्ट्री आ रही है तो इस पर क्या क्या चीज़ें हमें देखना चाहिए। Enhance transparency and accessibility, simple point है, ट्रांसपेरेंट होने चाहिए बुक्स ऑफ अकाउंट और उस ऑडिट की रिपोर्टिंग। परस्यू ऑपरेशन एक्सीलेंस, मतलब ऐसा नहीं है जो वहाँ का सीए कि ऐसे करते काम छोटा मोटा, एक्सीलेंट काम होना चाहिए उसका, एकदम एक नंबर का काम करना चाहिए उसको, उसकी रिपोर्ट्स एक नंबर के बनने चाहिए, प्रॉपर परफॉर्मा होना चाहिए, नाम वाम डेट वगैरह सब कुछ प्रॉपर तरीके से प्री डिफाइंड फॉर्मेट में लिखे होने चाहिए। Develop, empower and reward to people to achieve their shared goal. अगर किसी ने बहुत अच्छा काम किया है, मान लो किसी ऑडिट फर्म ने क्या किया है कि भाई बहुत बड़ा फ्रॉड खोल दिया उसने, 10,000 करोड़ का फ्रॉड होने वाला था किसी कंपनी द्वारा, लेकिन ऑडिटर ने पकड़ लिया और ऑडिटर ने रिपोर्ट कर दिया, तो उसको यार इतना बड़ा <laughs> फ्रॉड रोकने का कुछ फ़ायदा भी तो दो ना यार। नॉर्मल तो फीस ले ही लेता है वो कंपनी से ऑडिटर, एक सीए का जो क्लाइंट है उसे नॉर्मल फीस तो वो ले ही लेता है उसका ऑडिट करने का एज पर एक्ट, जो भी इस फर्म की फीस हो। लेकिन अगर उसने बहुत अच्छा काम किया है उस ऑडिटर ने, उस सीए ने, वहाँ के सीए ने, मैं बार बार वर्ड सीए यूज़ कर रहा हूँ, मतलब ये मत समझना कि मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, अभी यूएस की बात कर रहे हैं, यानी वहाँ के सीपीए ने अगर बहुत सही काम किया और कुछ फ्रॉड निकाल दिया, 10,000 करोड़ का फ्रॉड निकाल दिया, तो उसको कुछ रिवॉर्ड भी तो मिलना चाहिए ना। तो ये एडवाइजर ग्रुप ऐसा कुछ करेगी कि उन लोगों को कुछ रिवॉर्ड वगैरह मिले। ठीक है, अब रिवॉर्ड कुछ भी तरीके से हो सकता है उनको कुछ और कंपनियों का काम दिया जाए, हो सकता है कुछ मॉनेटरी रिवॉर्ड हो, उनकी फ़ीस बढ़ाई जाए, इसके कुछ भी रिवॉर्ड हो सकते हैं, वो हमारे कोर्स पे नहीं है। तो ये 5 स्ट्रेटेजिक प्लान हैं जो ये एडवाइजरी ग्रुप कर सकता है या फिर करता है आपके ओवरऑल ऑडिटर्स की सर्विस क्वालिटी बढ़ाने के लिए, ताकि ऑडिटर अच्छा काम करें, सारे बुक्स ऑफ अकाउंट अच्छे से ऑडिट हों। बनाने का काम तो कंपनी का है, यहाँ पे हम ऑडिट के काम बात कर रहे हैं जो ऑडिटर्स के ऊपर एप्लीकेबल होंगे। ठीक है, पावर्स, मैंने आपको क्या कहा था दोस्त, पावर्स में वो फंक्शन वगैरह ही आएंगे कहीं ना कहीं घूम फिर के। देखो जैसे मैं पढ़ता हूँ, देखो registration for public accounting firm, ये पावर है कि रजिस्टर करवाएगा वो, ये उन लोगों का फंक्शन है, मतलब इसका फंक्शन भी है। देखो मैंने पढ़ा था ना PCAOB, देखो एक्टिविटी फंक्शन भी था ये इसका और इसकी पावर भी है। यानी पावर क्यों बोला ये, अगर कोई ऑडिट फर्म जो बड़ी बड़ी पब्लिक कंपनी को ऑडिट करती है, अगर वो इसके अंडर PCAOB के अंडर अपने आप को रजिस्टर नहीं करेगी वो फर्म, तो ये क्या करेगा, जबरदस्ती कहेगा कि मेरी पावर है, कर रजिस्टर, तेरा काम है करना, नहीं तो पेनल्टी लगा दूंगा मैं तेरे पे, ठीक है। यानी इसके पास वो पावर भी है ज़बरदस्ती रजिस्ट्रेशन करवाने की। क्या करेगा, सब पूरी इसके पास पूरी पावर है, वो क्वालिटी कंट्रोल, Auditing, इंडिपेंडेंस, इन सबको मेंटेन करे वो कंपनी फर्म्स, पूरी पावर है। बोलेगा कि ओए तू ना फर्म, वैसे ये तू काम ढंग से नहीं कर रहा, तो एक काम कर, तेरी क्वालिटी, तेरे रिपोर्टिंग ना इतने अच्छे से होनी चाहिए, तेरे फर्म में ना ये जो ये वाला सीए है ना, मान ले 5 पार्टनर है, ये वाला जो पार्टनर है ना ये ढंग से काम नहीं कर रहा, उसको निकाल, ठीक है। तो ये सारी पावर्स हैं, वो सब इंडिपेंडेंस वगैरह सब देख सकता है और उनको अप्लीकेबल करवा सकता है सीए फर्म्स के ऊपर। इंस्पेक्शन कर सकता है, फाइन लगा सकता है। देखो फाइन, अच्छा फाइन दे दिया यहाँ पे, देखो फाइन क्या है, ये तो अच्छी बात है, फाइन दे दिया। टेक्निकल पॉइंट दे दिया, देखो एक फाइन अगर इंडिविजुअल है या फिर फाइन अगर ऑडिट फर्म है। इंडिविजुअल है तो 1 लाख US dollar, fine है तो 2 मिलियन यानी 20 लाख, ठीक है। Improve the quality of audit service provide by the public accountant, वही क्वालिटी ऑफ सर्विस जो हमने वहाँ भी पढ़ा था। Create and maintain office operation, ये हमने पढ़ा था कहाँ, पीयर रिव्यू में, कि उसका ऑफिस का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया होना चाहिए, लैपटॉप सही से रखा है, सारे एम्प्लॉयज़ को कंप्यूटर सही से मिले हुए हैं कि नहीं मिले हुए, काम करने के लिए फाइलें मिली हुई नहीं मिली हुई, डेस्क मिले हुए नहीं मिले हुए, ठीक है। हम ये पीयर रिव्यू में पढ़ते थे। तो ये सारी चीज़ें भी PCAOB देखेगा। और देख लेते हैं वैसे क्या क्या है। हायर कर सकता है lawyer, staff, accountant and other agent. PCAOB खुद चीज़ों को चेक करने के लिए लॉयर्स वगैरह रख सकता है। जैसे PCAOB का काम क्या है, ऑडिटर्स को चेक करना कि ऑडिटर अपना काम सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो उनका खुद का काम सही करने के लिए PCAOB दूसरे लोगों को भी हायर कर सकता है, बाहर से भी लोग बुला सकता है कि लॉयर साहब आप आओ, आप बताओ ये CA firm है ढंग से काम नहीं कर रही है कि नहीं कर रही है। किसी और CA को भी, मतलब वहीं के CPA को भी हायर कर सकता है। जैसे इंडिया में क्या करता है, पीयर रिव्यू होता है, एक CA को दूसरे CA का काम चेक करवाया जाता है, वहाँ पे वो दूसरे CA को भी हायर कर सकता है, यानी दूसरे CPA को भी हायर कर सकता है कि तो इस ऑडिट फर्म का देख ये वाली ऑडिट फर्म ढंग से काम कर रही नहीं कर रही, इसकी रिपोर्ट ना ढंग से नहीं बनाता, ये अपनी रिपोर्टिंग में ना फ्रॉड वाले पॉइंट ढंग से नहीं लिखता, ये अपनी रिपोर्टिंग में ना स्टैंडर्ड्स वाले पॉइंट ढंग से नहीं लिखता, ये अपनी रिपोर्टिंग में जो ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी वाले पॉइंट है ना वो ढंग से नहीं लिखता, ठीक है। ये चीज़ें मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ क्योंकि ये रिपोर्टिंग में लिखी हुई है चीज़।
तो ये सब चीज़ें ये PCAOB impose करवा सकता है, इसके पास पावर है, ठीक है। काम फंक्शन तो ये होता है कि फंक्शन वो करे ना करे, ठीक है, पावर ऐसी चीज़ होती है कि वो सामने वाले पे इम्पोज कर सकता है कि हाँ भाई पावर है मेरे पास कि मैं तेरे से काम कराऊंगा और तू करेगा, नहीं करेगा तो पेनल्टी भुगतेगा, ठीक है। चीज़ें वही हैं, कंफ्यूज हो सकते हो आप, बट टेंशन न लेना। यहाँ पे भी एक फ़ायदा ये है कि आप अगर वो फंक्शन भी लिख दोगे तो चलेगा, बस लैंग्वेज ऐसी लिखना कि वो पावर लगे, ठीक है। Collect, assess and allocate accounting fees that fund the PCAOB। ये कौन सा पॉइंट बोल दिया इसने, ऑडिटर का पॉइंट बोल दिया। चलो, मतलब ये क्या बोल रहा है कि ये सीए फर्म जो काम करेंगी वो कितना फीस वगैरह ले रही हैं, क्या कलेक्ट कर रही हैं, क्या वो जेन्युइन कलेक्ट कर रही हैं कि नहीं कर रही, ये उसको भी देख रेख करेगा, ठीक है। सेंटेंस थोड़ा सा अजीब हो रहा होगा बट इसका मतलब यही है। स्यू कर सकती है, कंप्लेन कर सकती है, और इसके ऊपर भी स्यूड हो सकता है, यानी केस लग सकता है। Defend with appropriate any court. मतलब क्या है सर लास्ट पॉइंट का, PCAOB उन सीए फर्म्स के ऊपर केस भी कर सकती है कोर्ट में, ठीक है, और इनके ऊपर भी केस लग सकता है। मान लो ये खुद इतने करप्ट हैं कि ये सीए के ऊपर उनका काम ही चेक नहीं कर रहे हैं, इनका खुद के ही बंदे इनके खुद के बंदे ऐसे हैं जो उनके दोस्त हैं, उनके सीए फर्म्स बनी हुई हैं, उनका काम ये लोग चेक ही नहीं कर रहे हैं। और जबकि मार्केट में सीए वो जानते हैं कि वो फर्म बड़ा ख़राब काम कर रही है तो वो बड़ी बड़ी कंपनियों का काम करने वाली फर्म, लेकिन काम वो ढंग से नहीं करती। कुछ सीएस को पता है। अब उन सीएस ने कोर्ट में इसके खिलाफ केस कर दिया कि ये अथॉरिटी जो इतनी बड़ी अथॉरिटी है, ऐसा नहीं है कि उसको इतनी पावर दे दी कि जो अपनी मनमानी करे, इसके ऊपर भी केस हो सकता है, बी सूड, ठीक है। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी सेंटेंस में, तो ये केस कर भी सकता है, इसके ऊपर केस हो भी सकता है। पॉइंट ये है। PCAOB versus AICPA, हमने वहाँ पढ़ा था ना, नफरा वर्सेस ICAI, same चीज़ यहाँ पर है, बस वो थोड़ा टेक्निकल था, यहाँ पर थ्योरेटिकल ज़्यादा है। देखो PCAOB is NPO, भाई PCAOB का काम कुछ ये नहीं है कि प्रॉफिट कमाना, ठीक है, ऐसा काम प्रॉफिट कमाना नहीं है, एक NPO की तरह काम करेगा। जो चीज़ सही है उसको सही बताएगा, जो चीज़ गलत है उसको गलत बताएगा, जो ऑडिटर सही है उसको उस ऑडिटर को सही बताएगा, जो ऑडिटर गलत है, सही से काम नहीं कर रहा तो उसको गलत बताएगा। ऐसा काम इतना है। लेकिन AICPA क्या है, प्रोफेशनल मेंबर ऑफ एसोसिएशन।
ये जैसे हमारा ICAI है ना, ICAI India का, उसी तरह AICPA है। तो वो क्या करता है, पहले तो काम उसका क्या है, बच्चों से फीस लेता है हम लोगों से, फिर हम CA CPT करते हैं, फिर इंटर करते हैं, फिर फाइनल करते हैं, फीस वगैरह तो जाती है ना उसके पास। और ये बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, छोटे छोटे कोर्सेज वो देता है, सजेशन देता है वो लोगों को, बड़ी बड़ी कंपनियों को। तो CA institute के पास भी फंड आता है। CA institute non profit organisation नहीं है, एक NPO नहीं है, वो पैसा इधर उधर मार्केट में भी लगा सकता है, प्रॉफिट भी कमाता है CA institute, ठीक है। मेन काम उसका क्या है, बच्चों को CA बनाना, वो ठीक है, लेकिन वो और भी चीज़ें करता है जिससे उसका प्रॉफिट जनरेट होता है। सिमिलरली यहाँ पे भी जो वहाँ का CA institute है यानी AICPA है, ये प्रॉफिट, ये NPO नहीं है, ठीक है। अगला point, AICPA is Professional Association of Accounts and PCAOB is responsible for monitoring accountants and accounting firms. Simple सा सेंटेंस है, समझ में आ ही गया होगा, बट फिर भी समझ लेते हैं। जो वहाँ का CA institute है, ठीक है, उसका काम क्या है कि बुक्स ऑफ अकाउंट सही बनते हैं नहीं बनते, ये ऑडिटर चेक कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा। मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट CA का मतलब इसका काम क्या है, CA वाला, CA क्या देखता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट सही बनी है कि नहीं बनी, ठीक है। और PCAOB का काम क्या है कि मैं CA सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। CA का काम क्या है, बुक्स ऑफ अकाउंट सही से बन रही है कि नहीं बन रही। और PCAOB का काम क्या है, ये CA सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। तीसरा, AICPA create standards that guides accounting professional. यही चीज़ मैंने पीछे पढ़ाई थी, हो सकता है कुछ लोगों के मन में डाउट आ रहा हो उस टाइम, क्योंकि पॉइंट ऐसा लिखा हुआ था। ये देखो यहाँ पे PCAOB का कोई स्टैंडर्ड नहीं होता दोस्त, PCAOB standard सही से फॉलो हो रहा है नहीं हो रहा है ये चेक करता है। स्टैंडर्ड्स तो AICPA नहीं बनाए, जैसे इंडिया में ICAI ने बनाए हैं। देखो यहाँ पॉइंट लिखा हुआ है वही। AICPA क्या करता है, स्टैंडर्ड बनाता है, उन पर गाइडेंस वगैरह देता है, ठीक है, बनाने का काम इसका है। वो अलग बात है, PCAOB उस पर अपनी रिकमेंडेशन दे सकता है, जैसे नफरा दे सकता है अपने रिकमेंडेशन सेंट्रल गवर्नमेंट के, भाई स्टैंडर्ड में चेंज करा ले। पढ़ा था ना हमने ये चीज़, सारी चीज़ें वही रिपीट हो रही है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, छः बार, 10 बार वही रिपीट हो रहा है एक तरह से, बस थोड़ा सा घुमा के। अब PCAOB ने क्या करा ना, कुछ AICPA के स्टैंडर्ड अडॉप्ट कर लिए और अप्लाई कर लिए पब्लिक अकाउंटिंग फर्म पे। मतलब घुमा फिरा के ये बोल रहा है कि PCAOB का काम क्या है, सॉरी AICPA का काम क्या है, स्टैंडर्ड्स को बनाना, और PCAOB का काम क्या है, वो स्टैंडर्ड सही से फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे, जो AICPA ने बनाए हैं वो फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे, किसके द्वारा, पब्लिक अकाउंटेंट के द्वारा, यानी CPA के द्वारा, वहाँ के CA के द्वारा। Next point, the PCAOB deals specifically with the limited scope of public accounting firm and audit of public accounting companies. AICPA provides guidance across the, ठीक है। देखो PCOB का मतलब पॉइंट क्या है कि उनकी पावर या फिर उनका काम ना थोड़ा लिमिटेड है। कितना क्या लिमिटेड है, वो सिर्फ ये देखेंगे कि ऑडिटर सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ऑडिटर या फिर ऑडिट फर्म सही से काम कर रही नहीं कर रही, सिर्फ इतना देखता है वो। अब लॉ कैसे बनता है, स्टैंडर्ड्स कैसे हैं, फॉलो कैसे करना चाहिए, एक सीए काम कैसे करेगा, सारे एसेज वहाँ के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो कैसे कैसे फॉलो करना चाहिए, ये सारा बड़ा काम किसका है, वो इसका है, AICPA का। इन्होंने पता क्या करा है, <laughs> इनके हिसाब यूएस में जो PCOB और AICPA है, इनके कॉन्सेप्ट के हिसाब से इन्होंने क्या करा, ये बोल दिया कि बड़ा काम इसका है, छोटा काम उसका है, PCOB का। और हमने वहाँ क्या पढ़ा था, नफरा बड़ा काम करती है, यानी बड़े बड़े कंपनियों का जो ऑडिटर है उनके ऊपर ध्यान देती है। यहाँ पे बस बोलने को इन्होंने ऐसा बोल दिया, लेकिन काम किसका मेन होता है, तो बड़ा काम किसका, चेक करना है काम तो इसी का ही है ना, ऑडिटर काम सही कर रहा नहीं कर रहा। तो बस इन्हें थोड़ा लाइन ऐसी लिखी है, आपको ये लगेगा कि इसका काम छोटा है और इसका काम बड़ा है, सेंटेंस ऐसा फ्रेम हुआ है, ठीक है। लेकिन आपको क्या लिखना है कि AICPA क्या करती है, गाइडेंस वगैरह देती है, स्टैंडर्ड्स वगैरह बताती है, ठीक है। और PCOB क्या करती है, यही पॉइंट को घुमा फिरा के यहाँ पे लिखा है, दोनों सेम ही पॉइंट। PCOB क्या करती है, उन अकाउंटेंट पे, उन ऑडिट फर्म पे नज़र रखती है, ठीक है। Process to review selected firm of audit work, ठीक है। हमने पढ़ा था पीयर रिव्यू, पीयर रिव्यू का प्रोसेस पढ़ा था ना, वही प्रोसेस है समझ लो ये। वहाँ पे हमने टेक्निकल चीज़ें पढ़ी थी कि 15 दिन में रिप्लाई आना चाहिए फलाना डिम का, और 15 दिन में रिपोर्टिंग करनी चाहिए, प्रीलिमिनरी रिपोर्ट भेजेगा पहले, फिर फाइनल रिपोर्ट भेजेगा, ऐसा ऐसा पढ़ा था। यहाँ पे भी वही चीज़ है, बट यहाँ पे हमें टेक्निकल पॉइंट नहीं जाने कि कितने दिन में वो रिपोर्ट करेगा, कब रिपोर्ट करेगा, क्वेश्चन कितने भेजेगा, ये सब नहीं है। एक जर्नल वे में समझा रखा है कि अगर किसी ऑडिट फर्म का सिलेक्शन हो गया कि हाँ भाई अब इस ऑडिट फर्म का रिव्यू करना है, तो वो कैसे कैसे होगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो audit firm select audit for review, audit लिखा है, ऑडिटर लिखना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। ऑडिटर भी रख सकते हो आप, ऑडिट भी लिख सकते हो। मतलब सबसे पहले सिलेक्ट करेगा ना PCOB कि हाँ भाई इस फर्म का काम चेक करना है, उस फर्म को सिलेक्ट किया जाएगा, फिर उसके वर्किंग पेपर वगैरह और उसका इंटरव्यू लिया जाएगा उसकी टीम का। मतलब फर्म चूज कर ली, इसी चीज़ का मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, आपको ध्यान रहेगा। सिलेक्ट फर्म करी पहले, फिर इसका क्या करा, रिव्यू किया एंड इंटरव्यू लिया। अब इंटरव्यू फर्म का तो होता नहीं, उसका एम्प्लॉय का ही होता है। उसके बाद क्या किया, अपने कमेंट दिए। किसने, PCOB ने अपने कमेंट दिए, कमेंट बाय PCAOB, पूरा नहीं आ रहा, नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे PCAOB, ठीक है। उसके बाद डेफिशिएंसी इवैल्यूएट कर ली इसने, प्रोवाइड कमेंट फॉर्म है ये, ठीक है, मतलब फॉर्म में इसने डेफिशिएंसी निकाल दी। इसको मैं ये स्टेप हटा भी दूंगा ना, तभी समझ में आ जाएगा आपको। देखो डेफिशिएंसीज निकाल दी, डेफिशिएंसी को फिर इसने अपने इंस्पेक्शन रिपोर्ट में डाला होगा। वहाँ हमने प्रिलिमिनरी रिपोर्ट पढ़ा था, यहाँ पे इंस्पेक्शन रिपोर्ट है, यानी एक बार स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो काम चेक कर लिया पहले, भाई तू ये बता कि ये काम तुमने सही किया कि नहीं करा। चिंता मत करो, मैं इसको ना दो बार समझाऊंगा, एक बार मैं जनरल वे में समझा देता हूँ, खत्म ही हो गया ये। Enforcement and other referrals inspection team may refer the matter where the appropriate to the PCAOB division enforcement and investigation or other enforcement authority। ठीक है, समझते हैं। पीयर रिव्यू दिखा दूँ एक बार आपको। पीयर रिव्यू हमने कहाँ पढ़ा था, वो तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस में पढ़ा था, दूसरी शीट खोलनी पड़ जाएगी, चलो यहीं पढ़ लेते हैं, सिंपल सा। पीयर रिव्यू का जो लास्ट वाला पॉइंट है ना, प्रोसेस सेम वही है। PCOB क्या करेगा, PCAOB सबसे पहले क्या करेगा, सिलेक्ट करेगा ऑडिटर्स, ऑडिट या फिर ऑडिट फर्म लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, जिसका ऑडिट होना है। फिर क्या करेगा, फिर उसका रिव्यू करेगा। अब रिव्यू होगा, वहाँ पे क्या था, दूसरा सीए से रिव्यू करा रहे हैं, तो यहाँ पे PCOB भी खुद अपने PCOB के मेंबर भी रिव्यू कर सकता है, या फिर ये जनरली क्या होता है, खुद तो करते नहीं, ये किसी और सीए फर्म को अपॉइंट करते हैं, जो पीयर रिव्यू में होता था। सेम पीयर रिव्यू ही पढ़ रहे हैं एक तरह से, बस हमें ये यूएस का पढ़ रहे हैं, बस टेक्निकल पॉइंट उतने नहीं होंगे, ठीक है। अब ये रिव्यू करेगा, रिव्यू करने के बाद कौन सी रिपोर्ट भेजेगा, हमने क्या पढ़ा था यहाँ पे, इंस्पेक्शन रिपोर्ट।
इंस्पेक्शन रिपोर्ट। देखो यहाँ पे ये नहीं बता रखा कि रिव्यूअर को क्या बोलेंगे और जिसका रिव्यू हो रहा है उसको क्या बोलेंगे, क्योंकि इतना टेक्निकल बताया ही नहीं है हमें। इंस्पेक्शन करेगा, इंस्पेक्शन करके क्या बताएगा, डेफिशिएंसी। मैं लिख देता हूँ, पूरा लिख देता हूँ, कम्युनिकेट। ये आप जर्नल वे में भी लिख सकते हो ये वाला पॉइंट। कम्युनिकेट डेफिशिएंसी करेगा, डेफिशिएंसी कम्युनिकेट करने के बाद क्या करेगा वो, जिसका ऑडिट करा है, रिप्लाई बाय ऑडिट फर्म। अब ये फर्म बताएगी कि हाँ भाई ये डेफिशिएंसी सही है या नहीं है, यानी मेरी गलती है कि नहीं, ठीक है। इसने रिप्लाई अगर कर दिया, ये फिर अपनी फाइनल रिपोर्ट कर देगा। देखो एक छोटा सा पॉइंट इसमें एक्स्ट्रा है, final report to PCAOB। कौन, PCAOB ने किसी को तो अपॉइंट किया होगा ना करने के लिए, तो मैं लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहे, बाय रिव्यूअर लिख देता हूँ, रिव्यूअर, क्योंकि रिव्यूअर ही हमने पढ़ा था कहाँ पे, पीयर रिव्यू में, तो आपको याद रहेगा। अब रिव्यूअर ने अपनी रिपोर्ट PCAOB को सबमिट करा दी। अब PCAOB क्या कर सकता है इसका, देखो लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं। Enforcement and other referrals, the inspection team may refer the matter where appropriate to PCAOB divisions or other enforceable authority. अब देखो यहाँ पे चेक करने के बाद ना PCAOB तो रिपोर्ट कर ही दिया, अब PCAOB भी इसको भी भेज सकता है, या फिर इसको अगर लगेगा, रिव्यूअर को लगेगा कि किसी और अथॉरिटी को भेजना है, मान लो कोई टैक्स अथॉरिटी को भेजना है, तो ये टैक्स अथॉरिटी को भी रिपोर्ट कर सकता है। बस इतना फर्क है। डायरेक्ट पीयर रिव्यू हमने क्या पढ़ा था कि वो सिर्फ बोर्ड को, पीयर रिव्यू बोर्ड को ही रिपोर्ट करता है। यहाँ पे बस क्या बोल दिया है कि वो रिव्यूअर जिसको चुना गया होगा PCAOB द्वारा, वो उस ऑडिट फर्म का रिव्यू करने के बाद PCAOB को तो रिपोर्ट करेगा ही करेगा, वो किसी और को भी रिपोर्ट कर सकता है, किसी और अथॉरिटी को, जिस अथॉरिटी को जरूरी था। मान लो इसने चेक, ऐसा चेक पाया अपने ऑडिट चेक करते समय रिव्यूअर ने ऐसा पाया कि ये ऑडिटर ना टैक्स की चोरी ज़्यादा करता है, ठीक है, तो वो टैक्स अथॉरिटी को भी अपनी रिपोर्ट सबमिट कर सकता है। बस यही है। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा है इसी चीज़ को, किसी और अथॉरिटी, फेडरल, स्टेट, फॉरेन, कोई भी अथॉरिटी है, वहाँ का फेमा एक्ट हो गया, वहाँ का कोई फेडरल एक्ट हो गया, स्टेट एक्ट हो गया, तो किसी को भी जिसको भी ज़रूरी होगा उसको रिपोर्ट कर सकता है रिव्यू करने के बाद। यही सारा पॉइंट बहुत जनरल वे में है और हमने जनरल वे में ही समझा है, यही चीज़ें हैं। ठीक है दोस्त, तो ये हो गया हमारा कंप्लीट PCAOB and नफरा। दोबारा समझ लेते हैं क्विकली, क्योंकि इसको हम नेक्स्ट क्लास में रिवाइज नहीं करेंगे, क्योंकि हमने क्लास के दौरान ही 5-5 6-6 बार रिवाइज कर ही लिया है। घुमा फिरा के मैंने चार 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 बार सेम चीज़ें बताई हैं और ये ईजी भी है। देखो PCAOB नफरा एक ही बात है, बस PCAOB क्या है, US में एप्लीकेबल है और नफरा इंडिया में है। ये पब्लिक कंपनी पे अप्लाई होता है, यानी उन ऑडिट फर्म से अप्लाई होता है जो ऑडिट फर्म पब्लिक कंपनी का ऑडिट करती हैं। ठीक है, PCAOB किस एक्ट के द्वारा, किस एक्ट के अंदर बनाया गया है? सॉक्स एक्ट के अंदर, सार्बन्स ऑक्सली एक्ट 2002 के अंतर्गत PCAOB act बनाया गया। देखो सेक्शन वेक्शन नहीं लिखना, नफरा में हमने सेक्शन पढ़ा था सेक्शन 132 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे नाम दे रखा है। ठीक है, और क्या था इसमें, इसका काम क्या है? इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर को देखना, पब्लिक इंटरेस्ट को देखना, और सारे जो ऑडिट बुक्स हैं, ऑडिट रिपोर्ट हैं, वो सही से इंडिपेंडेंटली एक्यूरेटली बन रही हैं कि नहीं बन रही, और स्टैंडर्ड सही से फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, ये सारा काम क्या है, PCAOB का है। अगली बात, एक्टिविटीज़, फंक्शन या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी। PCAOB के अंदर ऑडिट फर्मों को रजिस्टर करवाना पड़ेगा अपने आप को। ठीक है, PCAOB ये देखेगी कि Auditing स्टैंडर्ड्स वगैरह जो भी AICPA ने इशू करे हैं वो सही से फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। PCAOB क्या कर सकती है, इंस्पेक्शन भी करवा सकती है। ठीक है, यानी ये उसको लगेगा जहाँ पे डाउट है, जो उसको लगेगा कोई ऑडिट फर्म गलत काम करे तो उसका इंस्पेक्शन करवा सकती है। ठीक है, इंस्पेक्शन के बाद उसके ऊपर पेनल्टी भी लगा सकती है, इन्फोर्स कर सकती है, इन्फोर्स कर सकती है कुछ भी सैंक्शंस, पेनल्टी जेल वगैरह या फिर अमाउंट की पेनल्टी भी लगा सकती है। अगला क्या पढ़ा था हमने, एडवाइजरी ग्रुप। दो तरह के ग्रुप होते हैं advisory group, standing advisory group, investor advisory group. Standing advisory group का मतलब क्या है, स्टैंडर्ड्स को देखना कि स्टैंडर्ड सही से बने हैं कि नहीं बने, स्टैंडर्ड्स में कोई चीज़ अपडेट करनी है आज के ज़माने के हिसाब से या नहीं करनी। ठीक है, और बस एक चीज़ और याद रखनी है कि स्टैंडिंग कमेटी या फिर स्टैंडिंग एडवाइजरी ग्रुप साल में 2 बार मीटिंग करता है। मीटिंग कितनी बार भी कर सकता है, लेकिन 2 बार एटलीस्ट करनी पड़ेंगी। सेमी एनुअली मतलब हाफ, मतलब 6 महीने में एक बार, तो टोटल क्या होगा, साल में 2 बार semi annually. Investor advisory group क्या करता है, साल में एक बार उसको मीटिंग पक्का करनी पड़ेगी। इसका काम क्या है, इससे थोड़ा सा ज़्यादा काम इसका क्या है कि ये देख रेख करना कि वो जो स्टैंडर्ड्स वगैरह हैं वो सही से अप्लाई हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं मार्केट में। ठीक है, इस चीज़ को भी देखने के लिए इसने कुछ 5 स्ट्रेटेजिक प्लान लिखे हैं कि कि ये सब लोग ढंग से काम कर रहे हैं कि नहीं, सारे ऑडिटर ढंग से काम कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, उसके लिए इसने कुछ 5 स्ट्रेटेजिक प्लान बताए हैं इस वाले ग्रुप ने। क्या है कि भैया सही से क्वालिटी ऑफ सर्विस ऑडिटर दे रहा है कि नहीं दे रहा, ऑडिटर अगर कल को कोई चेंज होने वाला है उसके हिसाब से, मार्केट में कुछ चेंज आने वाला है उसके हिसाब से ऑडिट कैसे करना चाहिए कैसे नहीं करना चाहिए फ्यूचर में, उसको भी देख रेख करेगा। ट्रांसपेरेंसी, एक्सेसिबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी देगा कि ऑडिटर सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा, उसको कितना ट्रांसपेरेंट है कितना नहीं है, ठीक है। ऑपरेशन एक्सीलेंस मतलब ये चीज़ ये भी इन्वेस्टर ग्रुप ये भी इन्वेस्टर एडवाइजर ग्रुप ये भी देखेगा कि सीए के पास एक्सीलेंस है अपने काम के कि नहीं। ऐसा तो नहीं नया नया आया इसने वो काम किया भी नहीं है, उसको हवा में उसने जल्दी जल्दी भगा दिया। उसके पास एक्सपर्टीज़ उतनी होनी चाहिए, उतना एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो पब्लिक कंपनियों का काम है ना दोस्त, वो छोटा मोटा जो नया सीए ना वो नहीं कर पाता, उसके लिए उसको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस ही होता है छोटी छोटी कंपनियों का। अब मान लो कोई बड़ी सी कंपनी है, वो एकदम से एक छोटे सीए को थोड़ी ना दे देगी अपना काम, नहीं देगी वो किसी बड़ी फर्म को हायर करेगी, ठीक है, जिसके पास उस काम का अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो और उसके पास उसकी एक्सपर्टीज़ हो। उसके बाद क्या देखेगा, डेवलप, एम्पावर, रिवॉर्ड देगा। जिसने जिन फर्म्स ने सही से काम करा होगा, जिन लोगों ने सही से काम करा होगा, ये एडवाइजर ग्रुप क्या करेगा, उनको किसी ना किसी तरीके से अवार्ड देने की भी कोशिश करेगा। पावर बाई रजिस्ट्रेशन वाले पॉइंट है घुमा फिरा के यहाँ पे लिखे हैं सारे पावर के। बस एक चीज़ क्या थी, फाइन लगाना। इंडिविजुअल सीए है तो उस पर 1 लाख यूएस डॉलर का फाइन लगा सकता है, और अगर फर्म है तो 2 मिलियन यूएस डॉलर तक का फाइन लगा सकता है PCOB। फिर क्या हमने पढ़े थे, PCOB versus AICPA, ठीक है। PCOB non profit organisation है और AICPA एक प्रोफेशनल मेंबरशिप बॉडी है, यानी ये प्रॉफिट कमा सकती है। AICPA professional association accounts, इसका काम क्या है, अकाउंट्स वगैरह कैसे सही से बनते हैं कि नहीं बनते ये देखना। और PCOB का काम क्या है, अकाउंटेंट सही से काम कर रहे हैं, यानी CAs या फिर CA firm सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रही ये देखना। तीसरा पॉइंट क्या है, AICPA create standards. वही बात है कि AICPA यानी जो CA institute है वहाँ का, उसका काम क्या है, स्टैंडर्ड्स को बनाना, उस पर रिकमेंडेशन का। और PCAOB का काम क्या है, वो स्टैंडर्ड CAs वहाँ के सही से फॉलो कर रहे नहीं कर रहे ये देखना। चौथा, PCAOB deals with significantly limited to the public accounting firm. वही घुमा फिरा के यहाँ पे भी ये दोनों पॉइंट ना एक तरह से सेम ही दे रखे हैं इन्होंने, बस घुमा फिरा के दे रखे हैं, ठीक है। एक भी लिखोगे तो भी चलेगा, बाकी इसी चीज़ को आप थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिखोगे तो आपको मार्क्स मिलेंगे पेपर में, ठीक है। मार्क्स पे भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कभी।
कि आपको पेपर करना कैसे है, क्या क्या आप मिस्टेक करते हो। मैंने आपको कहा था ना लास्ट क्लास में अपनी क्वेरी भेजना, तो कोशिश करना। अभी तक वो वाली क्लास शायद अपलोड हो गई होगी। जिन बच्चों ने क्लास देख ली है उनके मन में जो भी डाउट है, क्वेरी है एग्जाम रिलेटेड, प्लीज़ भेज देना ताकि उसको हम क्लैरिफाई कर पाएँ एक डेडिकेटेड वीडियो बना के। ठीक है दोस्त, लास्ट क्या है, प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन कैसा रहेगा। तो PCAOB सबसे पहले क्या देखेगा, एक ऑडिट फर्म को चूज़ करेगा जिसको लगेगा कि हाँ भाई ये फ्रॉड है कर रहा है या फिर बहुत बड़ी ही फर्म बन चुकी है, तो इसका एक बार ऑडिट हमें करना चाहिए, यानी रिव्यू करना चाहिए। एक ऑडिट फर्म को सिलेक्ट करेगा बोर्ड, उसका रिव्यू करेगा, इंस्पेक्शन करेगा उसका, यानी उसके ऑफिस में जाकर सारी चीज़ें देखेगा कि सही से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा। इंस्पेक्शन करने के बाद जो भी उसे गलतियाँ दिखेंगी, डेफिशिएंसी दिखेंगी, वो कम्युनिकेट कर देगा उसको, उस फर्म को। वो फर्म क्या करेगी, अपना रिप्लाई देगी कि हाँ भाई मैं जो जो आपने गलतियाँ निकाली हैं, ये गलतियाँ तो आपने सही निकाली हैं, ये गलतियाँ आपने गलत निकाली हैं। यानी कुछ पॉइंट्स में गलतियाँ इसकी होंगी, कुछ पॉइंट में हो सकता है इसकी गलतियाँ ना हों। फाइनली इसके रिप्लाई मिलने के बाद जो जिस बंदे को अपॉइंट किया गया हो वो बंदा PCAOB को भी रिपोर्टिंग करेगा और साथ में किसी और अथॉरिटी को, वहाँ की अथॉरिटी को भी रिपोर्ट कर सकता है। ठीक है, जिस अथॉरिटी का उसे लगेगा कि लॉस हो रहा है। ठीक है दोस्त, आज के लिए इतना ही है। एक दो चीज़ें और डिस्कस कर लेते हैं। पहले मैं सेव कर दूँ इसे। तो अब हमारा जो Auditing का पार्ट है, यानी जो यूनिट 1 है एज पर du की बुक, वो कंप्लीट हो चुका है। साथ के साथ यूनिट 2 का भी जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस वाला पहला चैप्टर है वो भी कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अब मैं एक क्लास और लूँगा। मैंने बोला था एक छोटा सा टॉपिक और उठाएंगे मिसलेनियस Auditing में। हमारा कुछ मिसलेनियस टॉपिक रह गए हैं, एक या दो टॉपिक हैं छोटे छोटे। ठीक है, ऑल दो अगर वो आप खुद भी लिख सकते हो, बट फिर भी वो हम लेंगे, एक डिस्कशन करेंगे कि आपको क्वेश्चन कैसे कैसे, मतलब वो जो मिसलेनियस पॉइंट है वो कैसे कैसे आपके पेपर में आ सकता है और आपको उसे कैसे हैंडल करना है। एक छोटा सा टॉपिक वो लेंगे, उसके बाद हमारा ऑडिट वाला पार्ट पूरा 100% ख़त्म हो जाएगा। 100 क्या 200% ख़त्म होगा, जितनी आपकी बुक में दे भी नहीं रखा वो भी ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, एक बार डिस्कस कर लेते हैं। मैं आपको इंडेक्स दिखा के बताता हूँ तो ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि आपको भी ना कई बार याद तो रहता नहीं है।
I hope सारे क्लास अच्छे से ले रहे होंगे दोस्तों। इसको ढीला मत छोड़ना, क्योंकि ये सब्जेक्ट आपको बहुत ही बेनिफिट देने वाला है। देखो अब हमारा चैप्टर 5 भी हो गया, चैप्टर 6 भी हो गया, और रोल ऑफ ऑडिटर में हमने कॉर्पोरेट गवर्नेंस का थोड़ा सा पॉइंट पढ़ा था, और इसके साथ साथ हमने थ्योरीज वगैरह भी पढ़ ली थी, थ्योरीज मॉडल वगैरह भी, यानी चैप्टर 7 भी हो गया। ठीक है, ये इसके साथ साथ जैसे ये दो चैप्टर है ना, इसमें हमने बहुत सारा कुछ कवर कर लिया है जो आपके कोर्स में दे तो नहीं रखा आपकी बुक में, बट दोस्त पेपर में आता है। बहुत बच्चों का नंबर इसलिए नहीं आता क्योंकि उसको पता ही नहीं होता कि पेपर में ऐसी चीज़ें भी आ सकती हैं जो हमारी बुक में नहीं दे रखी। I hope आपका जो du है वो जो नेक्स्ट सेशन आने वाला है अगले साल क्या करेगा, Auditing का एक सब्जेक्ट ही अलग बन जाएगा, कॉर्पोरेट गवर्नेंस का सब्जेक्ट ही अलग बन जाएगा। तो वो उस समय आशा करता हूँ, अभी बुक नहीं बनी हुई, du की बुक अभी नहीं रिलीज़ हुई, उस समय आशा करता हूँ कि वो कंटेंट पूरा का पूरा देगा अपने बुक में। ये जो 75 नंबर का में आप इतना कुछ पढ़ रहे हो ना, 75 नंबर में आप सिर्फ इतना पढ़ोगे, और ऑब्वियस सी बात है और भी चीज़ें ऐड होंगी, और फिर 75 नंबर में आप ये सब पढ़ोगे। ठीक है दोस्त, तो अब कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर 10-11 क्लासेस तो यहीं तक हो गई, ये पहले वाले यूनिट में हो गई 10-11 क्लासेस, तो सर आगे क्लासेस में अभी अभी 4 यूनिट और पड़ी हैं, तो सर इस हिसाब से सर आप अगर 10 का एवरेज ले रहे हो तो सर आप तो 50 क्लास लगा दोगे, और आपने 30-35 बोला है। तो दोस्त ऐसा नहीं होता। अब जो टॉपिक आएंगे ना वो उतने ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं होंगे। अब आप यूँ समझोगे चीज़ों को, क्योंकि हमने Auditing में इतनी चीज़ें बार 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 समझ ली हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस में बार बार समझ लिया है। अभी हम देखो जो आज हमने टॉपिक पढ़ा इसमें भी हमने चीज़ों को बहुत बार चीज़ों को कई बार रिपीट किया है। ठीक है, तो अब क्या है, अब आपके दिमाग में एक तरह से माइंड मैप बन गया कि Auditing होता क्या है, कंपनियां क्या काम करती हैं, उसका ऑडिट चेक करता है ऑडिटर, चेक करके रिपोर्ट करता है। ठीक है, तो एक आपके दिमाग में चीज़ें डेवलप हो गई हैं, एक Auditing का एक एनवायरनमेंट डेवलप हो गया है। तो अब आप चीज़ें आगे पढ़ोगे कॉर्पोरेट गवर्नेंस का तो आपको आराम से समझ में आएगा, और आगे की चीज़ें कुछ कुछ ही टेक्निकल मिलेंगे, ज़्यादा चीज़ें थ्योरेटिकल होंगी। बट ये सब्जेक्ट में ना प्रॉब्लम ये है कि ये है तो पूरा थ्योरेटिकल, लेकिन बहुत सी चीज़ें ना जब तक मैं प्रैक्टिकल एस्पेक्ट आपको नहीं बताता, सेल्स, फिक्स एसेट्स, बहुत छोटे एग्जाम्पल इसलिए लेता हूँ ताकि वो आपके दिमाग में याद रह जाएँ। ठीक है, तो ये छोटे छोटे एग्जाम्पल लेके कि कंपनी में होता क्या है, बड़ी बड़ी कंपनी में काम कैसे होता है और उसका ऑडिट, एक बड़ी बड़ी ऑडिट जो फर्म्स है वो कैसा काम चेक करती हैं, ये चीज़ें जब आप समझ के चलते हो ना प्रैक्टिकल सिनारियो को देखते हुए कि मार्केट में काम कैसे होता है, तब आप उसको ज़्यादा समझ पाते हो।
एक मिनट देना। हेलो, ठीक है दोस्त, तो ये मत समझना कि आगे क्लास में ज़्यादा टाइम लगेगा, आगे क्लासेस में बहुत आगे के कॉन्सेप्ट में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, कम टाइम लगेगा। कोशिश करूँगा कम से कम टाइम में चीज़ें करवाने की, क्योंकि अभी हमारा सेशन लेट तो नहीं बोलूँगा, अभी हम आपके हैं 2 महीने। जो अभी डेट शीट आई है, अभी तो फाइनल डेट शीट नहीं आई वैसे जो, लेकिन जो अभी डेट शीट आई है उसके हिसाब से आपका शायद 30 से 31 मई को पेपर है इसका, ठीक है। तो उस हिसाब से मैं इस महीने कोशिश करूँगा या फिर स्टार्टिंग के अप्रैल में आपका पूरा कोर्स ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए मैं अपने नोट्स में सारी चीज़ें इंक्लूड कर रहा हूँ ताकि आप पढ़ लो खुद भी। चीज़ें मैं समझा रहा हूँ, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट दे दे के समझा रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें याद रहें। और बीच बीच में ये भी डिस्कशन करता हूँ कि आपको लिखना कैसे है। ऑल्दो लिखने पे और एग्ज़ाम में अपीयर कैसे होना है, उससे पहले कैसे याद करके जाना है, उसके मैं डेडिकेटेड एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा, उसकी आप टेंशन ना लेना, ठीक है। वो क्लास ज़रूर देखना, और हो सकता है मैं लाइव भी आके वो चीज़ें बता दूँ आपको, ठीक है। एक बार शेड्यूल देख लेंगे, बाकी क्लासेस का शेड्यूल कैसे चल रहा है, कॉस्टिंग का, FM का और GST वगैरह का, उसके हिसाब से एक लाइव क्लास रख लेंगे जिसमें आपके सारे डाउट भी सॉल्व हो जाएंगे और एग्ज़ाम गाइडेंस भी मैं आपको दे दूँगा, ठीक है। तो अब हम आगे चैप्टर क्या करेंगे, आगे ई गवर्नेंस करना है हमें, शेयर होल्डर एक्टिविज्म, ठीक है। ये इतना टेक्निकल नहीं है, बिल्कुल थ्योरेटिकल है। इनसाइडर ट्रेडिंग थोड़ा सा टेक्निकल टॉपिक है, बहुत अच्छा टॉपिक है ये, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे कोई कमेटी, ये भी थोड़ा अच्छा टॉपिक है, थोड़ा टेक्निकल पॉइंट आएंगे इसमें। उसके बाद हमारे को चीज़ें जैसे फेलियर्स हैं, फेलियर सारे हम 2 क्लासेस में हो सकता है, 2-3 क्लासेस में, हम तीन चैप्टर हैं इसके, तो 3 या 4 क्लासेस में ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा पॉइंट ये है कि इनमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको, आपका मेजर टाइम जो आपका कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट में था ना वो लग चुका है, ठीक है दोस्त। चलिए तो आज की क्लास हम यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जो कि होगा एक ऑडिट का एक मिसलेनियस टॉपिक, जिसमें 2-3 टॉपिक ही करवाऊंगा मैं और आपका ऑडिट ख़त्म हो जाएगा 100% नहीं 200%। सर 200% क्यों बोल रहे हो, अपनी तारीफ कर रहे हो आप तो? नहीं दोस्त, 200% इसलिए बोल रहा हूँ, आपकी बुक में नहीं दे रखा, वो भी कंटेंट मुझे कैसे कैसे किसी न किसी बुक से रेफर कर करके आपको देना पड़ा ताकि आप वो एग्जाम में लिख पाओ, ठीक है। चलिए जी, बाय बाय, thank you.